मैं अभी एग्ज़ाम दे के आ गई हूँ, जिसके लिए मैं इतना ज़्यादा नर्वस थी कि मेरा फ़र्स्ट एग्ज़ाम है तो वो हो गया है। और पेपर का लेवल मॉडरेट था, लाइक ईजी टू मॉडरेट। वो खैर आपकी प्रिपरेशन पे भी डिपेंड करता है, अगर आप उतने अच्छे से प्रिपेयर नहीं कर पाए हो तो आपको डिफ़िकल्ट लगेगा, या फिर किसी की बहुत अच्छी प्रिपरेशन है तो उनको वो भी ईजी लगेगा। तो वो तो आपके आपके ऊपर डिपेंड करता है। पर हाँ, मैं यहाँ पे अपना एग्ज़ाम का एनालिसिस नहीं करने वाली हूँ, मैं बस आपको ये बताने वाली हूँ कि एग्ज़ाम में जाने से पहले सेंटर पे क्या क्या होता है, क्या फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने होते हैं। क्योंकि ना जो बिगिनर्स हैं मेरी तरह, मतलब जो फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम दे रहे हैं, उनको ना बहुत ज़्यादा डाउट्स होते हैं और वो काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा नर्वस भी होते हैं, इसलिए कि ना मतलब मेरा कुछ वो होगा तो नहीं, मैं एग्ज़ाम दे पाऊँगा या दे पाऊँगी ना, और फॉर्मेलिटीज़ में क्या क्या है, क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं, कुछ छूट तो नहीं जाएगा। क्योंकि ना हर जगह पे, कई जगह पे अलग अलग कोई ना कोई कुछ बोल रहा होता है कि ये भी लाना है, कोई बोलता है इसकी फ़ोटो कॉपी, उसकी फ़ोटो कॉपी। तो मैं आपको पूरा प्रोसीजर बता देती हूँ कि क्या क्या होता है। तो सबसे पहले तो आपको नर्वस बिल्कुल नहीं होना है कि एग्ज़ाम मैं फ़र्स्ट टाइम एग्ज़ाम दे रहा हूँ तो क्या क्या ले जाना है और ऐसा वैसा, क्योंकि आपको नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है, इतनी फॉर्मेलिटीज़ होती ही नहीं है। नीट वगैरह के जो एग्ज़ाम्स होते हैं ना, उनमें ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस होती है, ज़्यादा चेकिंग होती है, पर बैंक के में इतनी नहीं होती। तो आपको लेके क्या क्या जाना है ये बता देती हूँ सबसे पहले मैं। तो आपको एक मेन अपना कॉल लेटर यानी admitcard लेके जाना है, सिर्फ आपको ओरिजिनल का प्रिंट आउट ले जाना है, उसकी फ़ोटो कॉपी ले जाने की ज़रूरत नहीं है। और उसके पीछे जो दो डॉक्यूमेंट्स आते हैं ना, इंस्ट्रक्शंस वाले दो पेज होते हैं, वो भी नहीं ले जाना है। सिर्फ मेन कॉल लेटर जिसमें आपका नाम और डिटेल्स होती हैं वो लेके जाना है। दो आपको एक्स्ट्रा फ़ोटोज़ लेके जानी है, वही वाली जो आपने admitcard में लगाई है। वैसे उनने वहाँ पे एक ही फ़ोटो ली थी, पर आप दो लेके जाना, ठीक है। दो एक्स्ट्रा फ़ोटोज़ और आपका वो ओरिजिनल आपका आईडी प्रूफ, अगर आपने पैन कार्ड डाला है या आधार कार्ड डाला है या जो भी आपका आईडी प्रूफ है, ड्राइवर लाइसेंस वगैरह, तो ड्राइविंग लाइसेंस, तो इनमें से जो भी है उसका ओरिजिनल लेके जानी है, ओरिजिनल कॉपी और उसकी एक फ़ोटो कॉपी, ठीक है। आपको इतना ही ले जाना है। और एक आपको अपना पेन ले जाना है, पेन आपको वहाँ पे सेंटर पे नहीं मिलेगा, पेन आपको लेके जाना है। तो admitcard और पैन कार्ड या मतलब जो भी आपका आईडी प्रूफ है वो, उसकी एक फ़ोटो कॉपी और पेन और, और हाँ दो एक्स्ट्रा फ़ोटोज़, हाँ तो इतना आपको लेके जाना है, ठीक है। और आप जो आधार कार्ड लेके जाओगे ना, उसमें ऊपर लिखा होता है फ़ोटो एफिक्स करने के लिए, वहाँ पे एक बॉक्स दिया होता है, उसमें आपको अपनी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो घर से ही आप पेस्ट करके ले जाना। मतलब अगर आपने नहीं करी तो आप सेंटर पे भी कर सकते हो, पर आप घर से ही पेस्ट करके ले जाना वो फ़ोटो। और उस पर साइन भी आप घर से भी कर सकते हो या फिर आप वहाँ सेंटर पे जाके भी कर सकते हो, जैसा आपको सही लगे वैसा कर देना। जो आधे पेपर पे होने चाहिए, आधे admitcard पे होने चाहिए और आधे फ़ोटो के ऊपर होने चाहिए, ठीक है। तो ये आपको करना है। उसके बाद आप जब सेंटर पे पहुंचोगे ना, तो सेंटर का जो रिपोर्टिंग टाइम होता है उससे आप कोशिश करना कि आप दस पंद्रह मिनट पहले पहुँच जाओ, क्योंकि वहाँ पे examcentre पे बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं तो कई बार मतलब ट्रैफिक भी हो जाता है वहाँ पे, तो आपको थोड़ा टाइम लग सकता है। तो वैसे तो अगर आपका जैसे आठ बजे का रिपोर्टिंग टाइम है तो उसके आधे घंटे बाद यानी साढ़े आठ बजे तक आपको अलाउड होता है, एंट्री मिल जाती है। उसके बाद आपको एंट्री नहीं मिलती है, पर फिर भी आप कोशिश करना कि आप रिपोर्टिंग टाइम से थोड़ा पहले पहुँच जाओ, ठीक है। उसके बाद आप जो सबसे पहले जाओगे ना तो वहाँ पे एक डिस्प्ले बोर्ड होगा, उसमें ना रोल नंबर्स लिखे होंगे कि यहाँ से इस रोल नंबर से लेके इस रोल नंबर तक का ये वाला लैब नंबर है, जो भी रूम नंबर होगा वो लिखा होगा। जैसे हमारे बोर्ड एग्जाम्स या दूसरे एग्जाम्स में भी हम हमें लिखा रहता है ना रोल नंबर वगैरह डिस्प्ले बोर्ड पे कि इस रूम में जाना है, वैसे ही वहाँ पे रहेगा। तो आपको अपना रोल नंबर चेक करना है, कौन सी कैटेगरी में आ रहा है, कौन से रूम में आ रहा है, और फिर आपको उस रूम में जाना है। तो जो भी आपका रूम नंबर होगा वो आप देख लेना कि कौन सा रूम नंबर है। उसके बाद बॉयज़ और गर्ल्स की अलग अलग लाइन होती है, उसमें आप खड़े हो जाना। फिर वहाँ पे ना वो एक सर होंगे, वो आपका चेक करेंगे आपका ओरिजिनल आईडी और आपका admitcard और उसकी फ़ोटोकॉपी आईडी प्रूफ की, तो वो चेक करेंगे कि आपकी मैच हो रही है या नहीं हो रही है। फिर वो आपको जाने देंगे अंदर। फिर वहाँ पे एक एक दो टीचर्स रहते हैं, वो आपका उस पर स्टैम्प स्टैम्प करेंगे, आपका जो admitcard और पैन कार्ड है उस पर वो वेरीफाई की वो सील लगाते हैं, तो वो होगी। उसके बाद आपको अपना जो भी आपका रूम नंबर आपने देखा था वहाँ पे जाना है। फिर वहाँ जाने के बाद वो फुटवेयर, मतलब मेरे सेंटर पे तो उन्होंने फुटवेयर क्लास के बाहर ही निकलवा दिए थे। अब पता नहीं ये सब सेंटर में होता है या इस मेरे वाले सेंटर में ही हुआ, पर उन्होंने तो फुटवेयर बाहर निकलवा दिए थे। बाकी आप मतलब कोशिश करना कि आप फुटवेयर में स्लीपर्स ही पहनो, पर अगर बैलीज़ वगैरह भी पहनते हो तो I don't think कुछ इशू होगा, क्योंकि यहाँ पे कुछ चेकिंग नहीं हुई थी, उन्होंने ना कपड़े चेक करे ना फुटवेयर चेक करे। पर फिर भी जो भी आपके इंस्ट्रक्शंस दिए हैं उनको आप फॉलो कर ही लेना, तो उसमें कोई बुराई नहीं है, तो आप वो फॉलो करके जाना। पर आप पैनिक मत करना कि मेरे पास ये नहीं है, सैंडल नहीं है, शूज़ नहीं है, स्लीपर्स नहीं है तो मैं नहीं जा सकती, तो ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। फिर वो फुटवेयर बाहर उतरवा देंगे, फिर आपको रूम में एंटर करना है। वहाँ पे एक मैम होंगी, वो आपकी फ़ोटो लेंगी, मतलब वो वहाँ पे रहता है, वहाँ पे आपको अपनी फ़ोटो खिंचवानी है, तो वो आप करेंगे, वेरीफाई करेंगे जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में फ़ोटो डाली, आप मैच हो रहे हो या नहीं, वो फ़ोटो लेंगे। और उसके बाद आपको कुछ साइन वगैरह करते हैं शायद admitcard पे। फिर एक अटेंडेंस के लिए एक मैम रहती हैं, वो आपकी जो आप एक्स्ट्रा फ़ोटो लाए होगे उसको वो फेविकॉल से मतलब पेस्ट करेंगे। आपको फेविकॉल और स्टैम्प पैड ले जाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, इंस्ट्रक्शंस में लिखा होता है पर सेंटर पे अवेलेबल रहता है। तो वो मैम जो अटेंडेंस पे बैठी रहेंगी ना, मतलब जो अटेंडेंस शीट फिल कर रही होंगी, वो वहाँ पे स्टैम्प पैड रहेगा, आपको स्टैम्प लगाना है उससे और अपनी जो फ़ोटो है वो उनको देनी है, वो फ़ोटो पेस्ट कर देंगी और वो आपसे साइन करवाएंगी और आपका हो जाएगा। उसके बाद वो आपको जो भी आपका वो मिला होगा टेबल नंबर जो बोलते हैं, मतलब जहाँ पे आपको जाके बैठना है, जो भी आपका सीट नंबर है वो आपको मिल जाएगा। तो आपको वहाँ पे जाके बैठना है और फिर आपका सिस्टम चालू हो जाएगा और आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है कि मैं वहाँ जाके मतलब कुछ होगा तो नहीं ना, मतलब मुझे बाहर तो नहीं कर देंगे, एग्ज़ाम नहीं देने दें या क्या डॉक्यूमेंट्स वगैरह। जो आपका अगर मेन जो तीन चार डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप ड्रेस कोड और बाकी चीज़ों का इतना टेंशन मत लेना, क्योंकि एग्ज़ाम की ऑलरेडी इतनी टेंशन होती है, आपको सेंटर की टेंशन अलग से लेने की ज़रूरत नहीं है, कुछ ऐसा स्ट्रिक्टनेस भी बहुत ज़्यादा नहीं है, तो आप उस सब की टेंशन मत लेना, अच्छे से शांति से अपना एग्ज़ाम देना। और मेरा तो आज मतलब एग्ज़ाम फिफ्थ को था, पर कई लोगों का कल भी है सिक्स्थ को, तो इसलिए मैंने ये वीडियो आज ही बनाई है ताकि जिनका कल एग्ज़ाम है वो भी ये वीडियो देख सकें, तो उनको भी थोड़ी शांति मिले, वो इतना ज़्यादा सोचे नहीं उस बारे में। और अपकमिंग एग्ज़ाम्स के लिए भी ये वीडियो आपको हेल्प कर सकती है। So yeah if you like this video then please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and thank you so much for watching.